बदायूं में इन दिनों बाढ़ के हालात बने हुए हैं और इस बीच शादियां भी हो रही हैं। एक दुल्हन बाढ़ के पानी को पार कर अपने पति के घर पहुंची। दुल्हन की विदाई के बाद पति के घर पहुंचने के लिए बड़ी उसको मुश्किलों का सामना करना पड़ा। दुल्हन पहले बुलेरो, फिर बैलगाड़ी और फिर नाव से सफर कर अपने पति के घर पहुंची। मामला हजरतपुर थाना क्षेत्र के नवादा वरन गांव का है। यहां के रहने वाले मोनू की शादी सिकंदरपुर में तय हुई। जब मोनू की बारात निकली तो पानी कम था, जिससे बारात बोलेरो और बस द्वारा सिकंदरपुर गांव तक पहुंच गई, लेकिन उसी रात इलाके में बाढ़ का पानी बढ़ गया, जिससे दुल्हन को अपने पति के घर जाने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा।
आपकी आज शादी होके आई है, कैसी कैसी स्थिति में आप पहुंचे हैं ससुराल तक और बहू कैसे लेके आए हैं?
सैलाब में हम गए।
अच्छा, तो यहाँ पे कल डी एम साहब ने यहाँ पर आए थे, उन्होंने कहा कि यहाँ पे व्यवस्थाएं पूर्ण की गई, तो आप किस किस वाहन से अपने घर तक जा रहे हैं?
डल्ला पर जा रहे हैं।
यहाँ नाव फाव की कोई व्यवस्था नहीं है?
कोई
में बाढ़ का पानी घुस गया है। चार तहसील शाहाबाद, सवायजपुर, बिलग्राम और हरदोई सदर में ज्यादा सड़क मार्ग पानी में डूब चुके हैं।
आज चार दिन से बराबर गर्रा नदी का जो पानी है वो बहुत तेजी से बढ़ रहा है। यहाँ गांव में पानी प्रवेश कर रहा है, जो घरों में भरा हुआ है।
और कोई अधिकारी या कोई कर्मचारी यहाँ देखने भी नहीं आया है। गांव और सांप कीड़ों से गांव बहुत पीड़ित हो चुका है। यहाँ का सामान जो है ट्रैक्टर ट्राली से ऊंची ऊंची जगहों पे डाला जा रहा है निकाल निकाल कर।
सामान धट्टा हमारा सब बूढ़ो डारो है, तरीका बच्चा हमने निकाल दे बाहर, हम अकेले रहेंगे घर पर।
कब से पानी बढ़ा है ये?
आज चार दिन हुई वो, चार पाँच दिन।
क्या कोई प्रशासन की तरफ से मदद के लिए आपके पास आया?
कोई नहीं आओ है।
प्रशासन की तरफ से अभी तक की तो कोई भी नहीं आया हुआ है और किसी को भी मतलब हमारी परवाह नहीं अभी तक की है, कोई भी नहीं आ रहा है। और सांप कीड़ा मतलब जो जानवर है जंगली वो आ रहे हैं, गांव के करीब आ रहे हैं सब।
अब बताओ, ये बच्चा तो भूखे है, कहाँ से आ भाई भैया, सब गल्ला भेज दो, कहाँ से ले आए बता बता।
गोरखपुर में बाढ़ से हाहाकार मचा हुआ है। कई गांव में बाढ़ का पानी घुस गया है, जिससे गांव के लोग परेशान हैं। बाढ़ पीड़ित तक प्रशासन की तरफ से मदद पहुंचाई जा रही है और खाने पीने की चीजें भी बांटी जा रही हैं। नाव से बाढ़ पीड़ितों तक सामग्री पहुंचाई जा रही है। गोरखपुर में इस वक्त सभी नदियां खतरे के निशान के ऊपर बह रही हैं। पच्चीस से अधिक गांव पानी से घिरे हुए हैं। वहां पर आने जाने के लिए सिर्फ नाव ही एकमात्र सहारा है। प्रशासन ने लोगों को आने जाने के लिए अपनी तरफ से नाव के इंतजाम किए हैं।
गोरखपुर में बाढ़ की स्थिति धीरे धीरे गंभीर हो रही है और पच्चीस से अधिक गांव इस वक्त बाढ़ से प्रभावित हो गए हैं, मुरुंड हो गए हैं, जिसको लेकर प्रशासन भी पूरी तरीके से सक्रिय हो गया है और अब वो यहां पे राहत वितरण के काम शुरू कर दिया है। राहत वितरण जो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा मानक है, उस मानक के अनुसार किया जा रहा है और ये पैकेट है, उस पैकेट में खाद्य सामग्री के साथ साथ तिरपाल भी दिया जा रहा है और राहत और बचाव के जो किट है वो भी दिया जा रहा है और इसकी कमान खुद जो A D M F R हैं, वित्त हैं हैं वो उन्होंने संभाल रखी है और डिग्निटी किट को इसमें दे रहे हैं। इसमें सैनिटरी पैड के साथ साथ साबुन, तौलिया, सूती कपड़ा, डिस्पोजल बैग, मग भी है, आलू है, लैया है, दाल है, तेल है, नमक है। इस तरीके से आइटम इन लोगों को दिया जा रहा है कि जिससे जो बाढ़ में आसानी से इनका घर चल सके। अगले के साथ रामगोपाल द्विवेदी, न्यूज़ एटीन गोरखपुर।